नमस्कार दोस्तों, हेल्पफुल चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज हमारा टॉपिक है अपने HASTH REKHA के आधार पे अपने विवाह की रेखा, विवाह की उम्र और कैसे निकालें, किस एज में विवाह होगा, विवाह होगा कि नहीं। दोस्तों, आज से मैं आपको पामिस्ट्री के लेसन्स दूंगा और मैं आपको एक एक चीज़ बताऊंगा कि पामिस्ट्री को कैसे एनालाइज कर सकते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हम लोग अपना यहाँ पे HASTH REKHA देखते हैं। आज हम विवाह की रेखा के बारे में बताएंगे। तो विवाह रेखा कैसे होती है, उसको किस तरीके से, कितनी लंबी, कितनी छोटी और कहाँ से किसकी किस पर्वत से उसका संबंध हो रहा है, किससे नहीं हो रहा है, तो वो सब बारे बारे में हम आपको बताएंगे। तो दोस्तों, और हम लोग कैसे एक्यूरेट इसमें न्यूमरोलॉजिकल भी इसमें एनालिटिक करेंगे तो वो हम चीज़ बताएंगे दोस्तों। और मैं आपको बता दूं, अगर आप टॉपिक में आगे बढ़ने से पहले मैं ये बता देता हूं, अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल के नीचे एक रेड बटन होगी, प्लीज़ क्लिक करिए और उसके बगल में एक रिंग बेल होगी, इसको प्रेस कर दीजिए। और कोई भी समस्या आ रही हो तो मुझे मेल करिए nitin549@gmail.com पे। दोस्तों, अब हम टॉपिक पे चलते हैं। सबसे पहले यहाँ पे एक HASTH REKHA में देखते हैं। यहाँ पे सब लोग मैंने आपको बता दिया है कि कौन-कौन से कहाँ पे क्या पर्वत होते हैं। ये गुरु पर्वत होता है, ये शनि पर्वत होता है, ये सूर्य पर्वत होता है, ये बुध पर्वत होता है और यहाँ पे ये चीज़ लाइनें होती है, ये आपका वीनस पर्वत होता है। इसको हम लोग वीनस, वीनस माउंट बोलते हैं और ये माउंट होता है मून माउंट, ये मून माउंट होता है। ठीक है दोस्तों, अब हम लोग यहाँ से विवाह का नि-, एज निकालते हैं। और ये यहाँ पे पॉजिटिव मार्स, यहाँ पे पॉजिटिव, ये पॉजिटिव मार्स होता है आपका और ये होता है पे निगेटिव, निगेटिव मार्स होता है। ठीक है दोस्तों, तो अब हम लोग यहाँ से स्टार्ट करते हैं कैसे हम लोग मैरिज करें। सपोज आप लोग देखते हैं, सबसे पहले आप अपने HASTH REKHA में देखिए कि जो विवाह की रेखा होते हैं वो कितनी लंबी हैं, कितनी छोटी हैं, कितनी, अ, कितनी है उस पर रेखाएं, उसके ऊपर कोई कट तो आ नहीं रहा है। अब सबसे पहले टॉपिक बात है विवाह की रेखा को हम लोग अपने, अगर पुरुष हैं तो पुरुष के दाएं हाथ के नीचे छोटी लिटिल फिंगर के नीचे ये इस तरह से रेखाएं होंगी और अगर महिला है तो उनके बाएं हाथ के लिटिल फिंगर के नीचे इस तरीके से रेखाएं होंगी। अब हम लोग विवाह को देखते हैं। तो सबसे पहले अगर विवाह रेखा की ए-, ऐसे एक इस तरीके से ऐसे बढ़ते आए, ऐसे एक, एक हो सिंगल रेखा हो और इतनी लंबी रेखा हो यहाँ पे, ठीक है, और ये नीचे यहाँ पे आपका हार्ट रेखा है, या अगर हार्ट रेखा आपकी सिंगल लाइन है, केवल सिंगल लाइन है, कोई डबल मोटी नहीं है, एकदम सिंगल लाइन है, बीच में कोई भी कट नहीं है, इस पे नहीं है, और ये हार्ट लाइन इस तरीके से है, तो ये आप समझ लीजिए शादी यहाँ पे। और ये आपका ये जो हार्ट लाइन होती है, अगर आप फाइव, फाइव टेन फिफ्टीन ट्वेंटी और ट्वेंटी फाइव मान लीजिए इसके रेशियो में, ठीक है, तो एज अब, अब ये देखिए मनुष्य की आयु 120 वर्ष मानी गई है दोस्तों, मनुष्य की आयु 120 वर्ष मानी, मानी गई है। तो हम लोग कैसे हर पर्वत को कैसे निकालते हैं, तो अगर यहाँ पे तीस, साठ, नब्बे, एक सौ बीस, तीस तीस के लेंगे तो नहीं, इस तरीके से नहीं, क्योंकि यहाँ पे उंगली में पाँच उंगलियाँ हैं तो पाँच को हम लोग इस तरीके से हम लोग डिवाइड करेंगे कि 120 बटे डिवाइड बाई पाँच तो पाँच दूनी दस, पाँच चौको बीस तो यानी कि ट्वेंटी फोर ईयर्स हर पर्वत चौबीस चौबीस साल का ही बटा होता है, ठीक है। तो अगर हम ये चौबीस चौबीस साल में ये मेन पर्वतों में बांट लें जिनको हम देख लिया जाता है, जैसे कि ये इतनी रेखाएँ इधर होती है और यहाँ पे मंगल, ये चीज़ इधर, इसको मैं और छोटा कर लूँ, टोटल नौ ग्रहों के हिसाब से अगर मान लूँ तो ये इधर होता है। तो वैसे मैंने पाँच ग्रहों के हिसाब से अगर हम चौबीस चौबीस के हिसाब से, क्योंकि इसमें कैलकुलेशन अलग होती है, तो मैंने ट्वेंटी हर पर्वत आपका चौबीस ईयर का होता है, चौबीस चौबीस ईयर के में हमने डिवाइड किया, उस हिसाब से मान लेते हैं। तो अगर ये रेखा यहाँ पे इधर चली इस तरह इतनी दूर आ जाएगी तो आप ये समझ लीजिए कि ट्वेंटी फोर ईयर्स क्रॉस हो जाएगी और आपकी शादी ट्वेंटी फोर ईयर के बाद होगी और लेट भी हो सकती है, ठीक है। क्योंकि अगर ये इतनी लंबी है और साथ में ये इस पे यहाँ पे कुछ ऐसी कट रेखा ऐसे आएँगी या फिर इस तरीके से आएँगी, ऐसे हल्के भी हो, नॉर्मल हो, तो शादी में विलम्ब होगा और प्रॉब्लम हो सकती है, ट्वेंटी फोर प्लस हो जाती है। अगर ये क्लियर है और इसके ऊपर कोई रेखा नहीं है तो ये ट्वेंटी फोर प्लस में या ट्वेंटी फोर प्लस में आपकी शादी हो जाएगी। अगर इसके ऊपर कोई कट्स है, कोई लाइन है तो ये नहीं हो जाएगा। अब पॉइंट टू पे आते हैं हम लोग, पॉइंट टू पे आते हैं कि अगर ये रेखा इतनी लंबी हो, साथ में इसके बाद एक छोटी रेखा ऐसी हो और इसके बाद एक छोटी रेखा एक और ऐसी हो, तो फिर क्या होता और कोई कट ना हो तो फिर क्या प्रॉब्लम होगी, तो भी शादी मान लीजिए नहीं हो रही है उस इंसान की, तो उसका मतलब ये है कि कि ये जो लंबी लाइन है और ये जो छोटी-छोटी लाइनें हैं, तो इसका मतलब ये है कि ये पास्ट रिलेशनशिप रहेंगे दो तीन, मतलब उस व्यक्ति का जीवन ए, मतलब कई कई विवाह आएँगे, रिलेशन आएँगे, प्रपोजल आएँगे, लेकिन वो सक्सेस नहीं हुए होंगे। तो वो क्यों नहीं सक्सेस हुए होंगे? क्योंकि यहाँ डबल बनाए, क्योंकि वो व्यक्ति स्थिर माइंड का नहीं होगा और उसका मन अलग-अलग चीज़ों में भटकता रहेगा, अलग-अलग, मतलब कि आज ये लड़की पसंद आई तो कल दूसरी कोई इससे खूबसूरत आ गई, तो उस तरह, तो उस तरीके से इस तरह से पर्सन, ऐसे पर्सन भी ज़िंदगी में कंफ्यूज हो जाते हैं। और अगर ये लाइनें और यही चीज़ें, अगर ये लाइनें ऐसी गई हों, यूँ चली गई हों, यूँ हल्की सी हल्का सी इधर डाउनवर्ड आ रही हूँ इस तरीके से, तो ऐसे व्यक्ति लोगों को विवाह करने में प्रॉब्लम आती है। अगर विवाह हो जाता है तो उनको काफ़ी लेट दिक्कतें होंगी, यानी कि उनका विवाह, इनको डाइवोर्स होना होना तय है। अगर यही रेखा इस पर कट करके टच करके आ रही हैं और ये हार्ड लाइन को ऐसी कोई रेखा कोई छू गई, यहाँ पे अगर आ गई, तो समझिए विवाह करना बेकार ही है, विवाह करेंगे तो नुकसान ही होगा। और हार्ड लाइन में अगर इस तरीके से ऐसे ऐसे चैन टाइप का आ गया तो आपकी विवाह रेखा करने में आपका डाइवोर्स होना तय है।
और आपको बहुत सारी मैरिज से रिलेटेड प्रॉब्लम आ जाएगी। तो दोस्तों और, और हम इस तरह बता सकते हैं, अगर वो यहाँ से सैटर्न से या इस तरीके से कुछ ऐसे टच कर गई और सूर्य लाइन को भी कुछ कट कर गई और सूर्य लाइन को हार्ड लाइन से, तो विवाह आपका डाइवोर्स, जुडिशियल कोर्ट कचहरी पक्का जाएगा, आपको शादी फलेगी नहीं। बहुत कम केसों में अगर आपके यहाँ पे वीनस ऑफ सर्किल यानी कि सर्कल ऑफ वीनस आ जाए, गर्डल ऑफ सर्किल इसको कहते हैं, शुक्र का पतंग कहते हैं, अगर ये होगी तो उसका विवाह जीवन अच्छा होगा, बशर्ते ये कोई भी कंडीशन इसमें फॉलो ना करें और लाइन थोड़ी सी छोटी हो, सिंपल हो, तो आपका ये विवाह जीवन बहुत अच्छा जाएगा। तो दोस्तों ये रहा तो इस तरीके से आज फर्स्ट पार्ट है, मैं आपको और धीरे-धीरे बताऊंगा HASTH REKHA के बारे में। तो दोस्तों कैसी रही वीडियो, अगर आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, चैनल के नीचे एक रेड बटन है उसको क्लिक कर दीजिए, प्रेस कर दीजिए, please please subscribe my channel, helpful channel को। दोस्तों और कोई भी प्रॉब्लम मुझे मेल कर दीजिए nitin549@gmail.com पे। और दोस्तों एनालाइज कराने के लिए फ़ीस लगेगी। धन्यवाद दोस्तों, मिनिमम फीस है, पर सब्सक्राइब द चैनल. और धन्यवाद दोस्तों हेल्पफुल चैनल को देखने के लिए।